डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है AQUARIUS यानी कि कुंभ के अगस्त 2022 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा कुंभ के जातकों का अगस्त 2022, इसके बारे में विश्लेषण करेंगे। आपके जीवन के जितने भी प्रमुख एस्पेक्ट्स होते हैं, जैसे कि general predictions, career, business, love life, married life, finances, studies और सेहत, इन सबको इस राशिफल में इंक्लूड किया जाएगा। और वीडियो के अंत में एक उपाय भी बताया जाएगा जिसके करने से आपके लिए ये जो आने वाला महीना है वो काफ़ी लाभकारी रहेगा। कहाँ से देखें राशिफल? मैं जैसा हर बार कहता हूँ, लग्न से देखेंगे बेटर रिजल्ट मिलेंगे कंपैरेटिवली राशि से देखेंगे तो। लग्न बहुत महत्वपूर्ण होता है, अपना लग्न पता करने की कोशिश करें। आपके पास कुंडली होती है, उसमें अलग से लग्न कुंडली बनी होती है, जो पहले भाव में राशि होती है वही आपका लग्न होता है। लग्न से देखेंगे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, राशि से देखेंगे तो भी ठीक ठाक रिजल्ट मिल जाएंगे, लेकिन कंपैरेटिवली लग्न से बेटर रिजल्ट मिलते हैं। तो शुरुआत करते हैं अगस्त 2022 के AQUARIUS यानी कि कुंभ के राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत करते हैं जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। सबसे पहले लग्न को देखेंगे। लग्न कुंभ है और कुंभ पर प्रभाव रहेगा बुध का, क्योंकि एक तारीख को ही बुध आ जाएंगे लियो में यानी कि सिंह में, और 20 दिन तक यहीं पे रहेंगे। तो 20 जुलाई तक बुध देखेंगे। बुध आपके लिए आठवें भाव के स्वामी हैं और पांचवें भाव के स्वामी हैं, तो मिला जुला सा प्रभाव रहेगा। क्योंकि अष्टम के स्वामी है तो महीने के शुरुआत में ही कोई अनिश्चितता, थोड़ी अनस्टेबिलिटी आपके जीवन में आएगी। अष्टम भाव अपना कारकत्व दिखाएगा और थोड़ी बहुत थोड़ा बहुत इम्बैलेंस सा महीने के शुरुआत में ही आपके जीवन में आ जाएगा। हो सकता है सोशल लाइफ में, पब्लिक लाइफ में भी कोई प्रॉब्लम आपको झेलने को मिले, लेकिन क्योंकि पंचम भाव का भी स्वामित्व है तो यहाँ से थोड़ी पॉजिटिविटी आएगी। त्रिकोण के स्वामी हैं, लक्ष्मी स्थान के स्वामी हैं, तो धन कमाने के लिए कुछ नए आइडियाज़ भी आपको इस महीने के शुरुआती भाग में आ जाएंगे। लग्न के स्वामी यानी कि शनि 12 जुलाई को वापस गिर गए थे, पतित हो गए थे कैप्रिकॉर्न में, और वहाँ पर बैठ के विपरीत राजयोग बनाएंगे आपके लिए। लग्न के स्वामी का विपरीत राजयोग बनाना साफ बता रहा है कि भले ही इस महीने कितनी भी टेंशन आपको आए, कितने भी चैलेंजेस आपके सामने आए, आप हर चीज़ का बहुत दृढ़ता के साथ सामना कर लेंगे। न केवल सामना करेंगे, उस नेगेटिव सिचुएशन में से भी अपने लिए कुछ पॉजिटिव निकाल कर लाएंगे। क्योंकि केतु नवम में है और बहुत लंबे समय तक नवम में रहने वाले हैं। आप सब ने जो भी कुंभ लग्न के जातक हैं उन्होंने ये महसूस किया होगा कि अप्रैल के बाद से थोड़ा आप अकेला रहना ज़्यादा पसंद करने लग गए होंगे। आप थोड़ा आध्यात्मिकता की तरफ ज़्यादा जाना शुरू हो गए होंगे, क्योंकि केतु जैसा मैंने कहा अगले साल अक्टूबर तक यहाँ पे रहेंगे, तो अपना प्रभाव इन सब चीज़ों पर आपको दिखाएंगे ही, यानी कि आपके व्यक्तित्व पर, आपकी आध्यात्मिकता पर। लग्न के स्वामी पर 6 तारीख के बाद शुक्र का प्रभाव आ जाएगा और शुक्र क्योंकि आपके लिए योग कारक ग्रह हैं तो कई कार्य आपके बनना शुरू हो जाएंगे 6 तारीख के बाद। स्पेशली यदि कोई अदालती कार्रवाई थी, यदि आपके कुछ काम अटक रहे थे, यदि प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ कार्य अटक रहे थे, तो वो सारे कार्य 6 तारीख के बाद थोड़ा बहुत आगे बढ़ेंगे। एक चीज़ थोड़ी चिंता करने वाली है कि शनि और सूर्य का आमना सामना रहेगा 17 तारीख तक। बाप बेटे का दोनों में रिश्ता है लेकिन संबंध अच्छे नहीं है, तो हो सकता है जैसे मैंने शुरू में कहा था पब्लिक लाइफ, सोशल लाइफ, इसमें कोई प्रॉब्लम आ सकती है। ये बहुत सीरियसली दिख रहा है। और इसके साथ ही हो सकता है कोई आपकी गुडविल को भी ख़राब करने का इस महीने में थोड़ा प्रयास करे। हो सकता है ऑलरेडी कर दिया हो, क्योंकि जुलाई के मध्य भाग से सूर्य और शनि का आमना सामना है ही, तो हो सकता है आपके पीठ पीछे लोग कुछ बात कर रहे हो, आपको बदनाम करने की कोशिश अभी कोई ना कोई कर रहा हो, थोड़ा सा सावधान रहिएगा। कुछ योगों की बात करते हैं जो आपके लिए बनेंगे। कहल योग बन रहा है आपके लिए, बहुत स्ट्रांग फील करेंगे अंदर से, यानी कि साहस बहुत रहेगा। शंख योग पैसे के लिए अच्छा है। मंगल द्वारा राजयोग बनेगा जब मंगल 10 तारीख को चौथे स्थान में आ जाएंगे, क्योंकि एक केंद्र के स्वामी हैं। इसके साथ ही बुध 20 तारीख को विपरीत राजयोग आपके लिए बनाएंगे, ये भी आपके लिए अच्छा ही रहेगा। ओवरऑल क्योंकि बृहस्पति और शनि दोनों ओर से लग्न को घेरे हुए हैं और दोनों वक्री हैं, तो आने वाला एक महीना तो क्या अगले 3-4 महीने आपके जीवन में बहुत सारे बदलाव आने वाले हैं। आपका जीवन मैच्योरिटी की तरफ बढ़ेगा, आपके अंदर बहुत मैच्योरिटी आ जाएगी, भले ही आपकी एज अभी कम ही क्यों ना हो। इस विषय पर हर लग्न के लिए मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, आने वाले कुछ दिनों में ही आपके पास आ जाएगी। ये महीना थोड़ा डिस्ट्रैक्टेड ज़रूर रहेंगे आप, और वो आपके लिए बहुत परेशानी लेकर आएगा, क्योंकि कार्य बहुत होगा, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, लेकिन वो डिस्ट्रैक्शंस जब आ जाएंगी तो आपके कार्य में विघ्न डालेंगी। जैसा मैंने कहा, जीवन परिवर्तन वाला ये योग बन रहा है आपके लिए, क्योंकि एक साइड लग्न को बृहस्पति घेरे हुए हैं, दूसरी साइड से शनि, तो बहुत सारे चेंजेस आएंगे, कुछ अच्छे कुछ बुरे, लेकिन आप पूरा प्रयास करेंगे कि अपने जीवन को ऑर्गेनाइज कर लें। और यदि आपने ये महीने के शुरुआत में ही कर लिया तो पूरा महीना आपका अच्छा जाएगा। एक टाइम टेबल बांध लीजिएगा कि क्या क्या कब कब करना है और उसको फॉलो करने का भी प्रयास कीजिएगा।
ये एक चीज़ है कि इस महीने आपकी नींद बहुत डिस्टर्ब रहेगी ओवरऑल। जब सेहत वाले सेक्शन में जाएंगे तो बात करूंगा, लेकिन ओवरऑल इस पूरे महीने नींद बहुत डिस्टर्ब रहेगी और ओवर थिंकिंग आप बहुत करेंगे। दो तीन नकारात्मक पॉइंट हैं। कभी कभी चीज़ें डिले हो जाएंगी क्योंकि शनि वैसे ही चीज़ों को डिले करते हैं, आपके लग्न के स्वामी हैं, वक्री होके पतित हो गए, तो इस महीने कई चीज़ें डिले होंगी, उसके कारण फ्रस्ट्रेशन आ जाएगी और उसके कारण आप कुछ नकारात्मक कर सकते हैं। नकारात्मक का मतलब इम्पल्सिव होकर, फ्रस्ट्रेट होकर कुछ गलत कार्य कर देंगे, इससे बचना है। कॉन्फ्लिक्ट से बचना है, आर्ग्यूमेंट्स से बचना है। एक डिटैचमेंट का भाव बहुत आ जाएगा, उससे भी आपको बहुत हद तक बचना है। मैं कई बार बता भी चुका हूँ, एक संन्यास का भाव होता है कुंभ लग्न के जातकों में और कभी-कभी बहुत प्रबल हो जाता है, इतना प्रबल कि अच्छा खासा सब कुछ चलते हुए भी वो संन्यास के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। इस महीने भी ऐसा ही रहेगा। इसके साथ अपने घर वालों से जब आप बातचीत करें तो ज़्यादा रूड ना हो। ऐसा कई बार होगा कि आप बाहर का गुस्सा घर वालों पे उतारेंगे और उसके कारण बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती है। जो महीने के शुरुआती दस दिन हैं यहाँ पर सेंसिटिव बहुत रहेंगे। महीने के बीच के दस दिन हैं, इसमें मानसिक तौर पर, भावनात्मक तौर पर थोड़ा दुखी रहेंगे। भले ही पैसा आए, सब कुछ आए, लेकिन उसको एंजॉय नहीं कर पाएंगे। जो महीने के अंतिम दस दिन है यहाँ पर एक क्लैरिटी आ जाएगी, क्योंकि दो दो वक्री ग्रह थे तो उनका प्रभाव थोड़ा थोड़ा कम होना शुरू हो जाएगा। तो जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही थी मानसिक तौर पर, महीने के अंत तक आते आते उन सब में बहुत हद तक क्लैरिटी अवश्य आएगी। आते हैं करियर की तरफ। दसवें स्थान को देखा जाता है सबसे पहले। वहाँ के स्वामी है मंगल और पिछले कुछ समय से अंगारक योग बनाकर बैठे थे। जो लोग बाहर से संबंधित कार्य करते हैं, एमएनसी आदि में काम करते हैं, उनके लिए जो पिछला एक डेढ़ महीना है वो अच्छा गया होगा, मे बी मॉनेटरी टर्म्स में, लेकिन ईजी नहीं रहा होगा। गुस्सा, ऑफिस पॉलिटिक्स, इसके साथ ही अविश्वास, इन सब चीज़ों को झेला होगा। मॉनेटरीली जैसे मैंने कहा, हो सकता है कुछ पैसा बढ़ा हो, ग्रोथ के चांसेस भी बने होंगे, लेकिन ईजी नहीं रहा होगा। अब अंगारक योग दस तारीख को ख़त्म हो जाएगा, मंगल आ जाएंगे चौथे स्थान में। चौथे स्थान से सीधा देखेंगे दसवें घर को। मैं कई बार बता चुका हूँ, एक सूत्र है, जब भी किसी भाव का भावाधिपति यानी कि किसी भी हाउस का लॉर्ड उस हाउस को देखता है तो उस हाउस को स्ट्रेंथ देता है। तो जब मंगल दस तारीख को आ जाएंगे वृषभ में, स्कॉर्पियो को देखेंगे जो आपका दसवां भाव है, उसके बाद आपके करियर में काफ़ी चेंजेस आ सकते हैं। अच्छा ही कुछ होगा, आप आगे ही बढ़ेंगे, आपको आगे बढ़ने के मौके अवश्य प्राप्त होंगे।
बृहस्पति की दृष्टि भी रहेगी दसवें स्थान पर, और बृहस्पति क्योंकि धन स्थान में है तो इनकम बढ़ने के, सैलरी बढ़ने के, इन सब चीज़ों के योग आपके अवश्य बनेंगे दस तारीख के बाद। अगर नई जॉब ढूंढ रहे हैं सैलरी इंक्रीज के लिए तो उसके ऑफर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। अगर कुछ नया करने के बारे में सोच रहे हैं, आप ये सोच रहे हैं कि आपको बहुत कोई नई ऐसी पोस्ट मिल जाएगी, उसके लिए अभी थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर सैलरी वाइज अपनी जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे हैं, उसकी अपॉर्चुनिटी आपको इस महीने के दस तारीख के बाद प्राप्त हो सकती है। ये महीना अच्छा है। जो कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं उनको एक क्लैरिटी आ जाएगी कि कैसे आगे बढ़ें। आपको न केवल अपने कार्य को लेकर बल्कि अपने कलीग्स को लेकर भी बहुत क्लैरिटी आ जाएगी। जो लोग आपके पीठ पीछे आपकी बातें करते हैं उनके बारे में भी आपको इस महीने पता चल जाएगा। इंट्यूशन कार्यक्षेत्र में अच्छी रहेगी। आपको अपने कॉन्टैक्ट्स बढ़ाने का मौका मिलेगा। जो लोग बड़ी कंपनीज में काम करते हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर में, IT firms में, उनको पता है कि कॉन्टैक्ट्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आपको कॉन्टैक्ट्स बनाने का कोशिश का प्रयास भी करना चाहिए और उसका आपको मौके भी मिलेंगे। इसके साथ ही आपको अपने करियर को और समझने का मौका मिलेगा इस महीने। हो सकता है कोई ऐसे इंसिडेंसेस हों, कोई ऐसा काम मिले जिसमें आपको दोबारा से अपने करियर को स्टडी करने का मौका मिले और उसको बेटर बनाने का मौका मिले। एक चीज़ है कि इस महीने आपके साथ यदि कुछ भी गलत होता है आप उसको सहन नहीं कर पाएंगे और उसके लिए एकदम आवाज़ उठा देंगे, जिसका मिला जुला सा प्रभाव आपको प्राप्त होगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट है, हर चीज़ को कंट्रोल करने का कोशिश करा तो आपके साथ बहुत नेगेटिव हो सकता है। जो चीज़ें आप कंट्रोल कर सकते हैं सिर्फ उन्हीं पे ध्यान दीजिएगा। कभी-कभी स्पेशली यदि आप किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो एकदम आपका माइंड ब्लॉक हो जाएगा। दो तीन इंसिडेंसेस ऐसे होंगे, स्पेशली यदि किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं या एनालिटिक काम करते हैं जहाँ पे आपको एनालिसिस बहुत करना होता है, तो माइंड ब्लॉक के कारण कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। इसके साथ ही आपका अपने कलीग्स के साथ इस महीने बहुत वाद विवाद होगा। इन सब चीज़ों से आपको बच के रहना है। महीने के शुरुआती दस दिन आपका फोकस अच्छा रहेगा, बीच के दस दिन प्लानिंग के लिए बहुत अच्छे हैं और अंतिम दस दिन सब कुछ होते हुए भी एक डिससेटिस्फैक्शन की भावना आपके अंदर रहेगी। भले ही पैसा बढ़ जाए, सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी आपको। तो मिला जुला सा महीना दिख रहा है करियर के लिए। चलते हैं बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए पहले सप्तम स्थान को देखा जाता है। सप्तम स्थान के स्वामी अपने से बारहवें में रहेंगे। जुलाई में ही आ गए थे, मध्य जुलाई में। हो सकता है बिजनेस में कुछ लॉसेस हुए हों, थोड़ी अनस्टेबिलिटी आई हो। अब सत्रह तारीख को आ जाएंगे सप्तम स्थान में ही, वहाँ से यानी या कहिए महीने के मध्य भाग के बाद से आपके बिजनेस में कुछ अच्छा होगा। वैसे भी क्योंकि एक तारीख को ही बुध सप्तम में आ जाएंगे तो बिजनेस पर मिला जुला प्रभाव रहेगा। मिला जुला क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अष्टम के स्वामी भी हैं, तो नई अपॉर्चुनिटीज़ भी आ सकती हैं इस महीने के शुरुआत में ही। लेकिन क्योंकि अष्टम का स्वामित्व है, जैसा मैंने कहा, थोड़ी अनिश्चितता भी रहेगी बिजनेस में। अच्छी चीज़ है कि वो पंचम भाव के भी स्वामी है जो सप्तम से ग्यारहवा है, यानी कि लाभ की उम्मीद तो बनेगी। दस तारीख को मंगल आ जाएंगे मंगल क्योंकि आपके लिए तीसरे स्थान के दसवें स्थान के स्वामी हैं, भले ही लग्न के स्वामी के साथ बहुत अच्छे संबंध नहीं है, लेकिन आपको कभी-कभी अच्छे रिजल्ट दे देते हैं, यानी कि कुंभ लग्न के लोगों को। तो बिजनेस में इस महीने थोड़ी पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही है। जो कार्य रुक रहे थे वो इस महीने बन सकते हैं। आपके अंदर भी थोड़ा साहस आएगा, स्पेशली सत्रह तारीख के बाद का समय आपके बिजनेस के लिए अच्छा है। ये महीना जो है ये शुरुआत थोड़ी अनस्टेबिलिटी लेके आएगा, लेकिन आगे आके जैसे महीना बढ़ेगा चीज़ें ठीक हो जाएंगी। कई कार्य आपके पूरे होंगे। व्यर्थ की चिंताओं से बचना होगा, वो बहुत करेंगे, लेकिन कार्य आपके कई जो अनकम्प्लीट चल रहे थे वो पूरे हो पाएंगे। पैसा आएगा, अचानक से पैसा आएगा, और भाग्य का भी आपको इस महीने अपने बिजनेस में बहुत बार साथ मिलेगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं। हो सकता है पिछले कुछ महीने से कुछ काम अनकम्प्लीट आप छोड़ रहे हो, कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, वो सारे काम आपको इस महीने बहुत महंगे पड़ने वाले हैं। गवर्नमेंट से आपको इस महीने कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी, या तो अथॉरिटीज़ से, गवर्नमेंट से, लोकल म्यूनसिपल कमीशन से, जहाँ पे भी आपका बिजनेस रजिस्टर्ड है। इसके साथ ही बहुत ओवर वर्क करने के कारण और अपने काम को ऑर्गेनाइज नहीं करने के कारण भी आपके बिजनेस में इस महीने कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। महीने के शुरुआती दिन दस दिन थोड़े, जैसे मैंने कहा, निश्चित होंगे, क्योंकि आठवें भाव के स्वामी रहेंगे तो नेगेटिव चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान रहेगा। महीने के बीच के दिनों में किसी से वाद विवाद हो सकता है, थोड़ा इससे बच के रहें। महीने के जो अंतिम दस दिन है ये ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पे आपके सामने से कोई अपॉर्चुनिटी निकल जाएगी और आपको उसका पता बाद में चलेगा, तो थोड़ा अपने सेंसेस में रहेंगे तो बिजनेस के लिए अच्छा रहेगा। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट, एक्सपेंसेस की तरफ। पहले इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। महीने के शुरुआती दस दिन में एक्साइटमेंट बहुत रहेगी और ओवर एक्साइटमेंट में समय तो देखिए ठीक होगा, लेकिन ओवर एक्साइटमेंट में कुछ गड़बड़ कर सकते हैं, इसलिए धैर्य रखिएगा। महीने के बीच के दस में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट जिस पे थोड़ा पैसा लगाते हैं, दो तीन दिन बाद निकाल लेते हैं, पैसा थोड़ा वापस आ जाता है, थोड़ा मुनाफा हो जाता है, ऐसा है तो कर लीजिएगा। लॉन्ग टर्म करेंगे तो ये दस दिन बहुत भारी जाने वाले हैं, भले कुछ नेगेटिव ना हो, लेकिन आप सोच सोच कर बहुत परेशान रहेंगे। महीने के अंतिम दस दिन में थोड़ा बच के रहिएगा। अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो इन्वेस्टमेंट को अवॉइड भी कर सकते हैं, स्पेशली जब बड़ा अमाउंट की हम बात करते हैं तो। आ, पैसा आएगा कि नहीं इसकी बात करते हैं। देखिए, आपके लिए जो बृहस्पति है बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं कई बार बता चुका हूँ, दो लग्न हैं ऐसे, लियो और कुंभ, जिनके लिए एक ही ग्रह लाभ स्थान और धन स्थान के स्वामी हैं। लियो के लिए बुध और आपके लिए यानी कि कुंभ के लिए बृहस्पति। अब बृहस्पति अप्रैल में धनस्थान में आ गए थे। अपने आप जब वो धनस्थान में जाते हैं, ग्यारहवें में आते हैं तो बहुत अच्छा धन योग बनता ही है। हो सकता है अप्रैल के बाद चीज़ों में सुधार आया हो, पैसे के संबंध में कह रहा हूँ। अभी भी अच्छा ही रहेगा क्योंकि अभी भी लग्न के स्वामी, धन भाव के स्वामी, लाभ स्थान के स्वामी को देख रहे हैं। लेकिन अभी क्या होगा, जो पैसा इससे पहले बहुत आराम से आ रहा था उसमें थोड़ा आपको प्रयत्न ज़्यादा करना पड़ेगा क्योंकि दोनों वक्री ग्रह हैं। लेकिन ओवरऑल पैसे आने की संभावना बहुत रहेगी। ऑब्वियसली ये उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जिनके पास ये अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। यदि आपकी कोई ऐसी जॉब है जिसमें कोई एक्स्ट्रा इनकम नहीं है तो आप कैसे कमाएंगे पैसा। कई लोग ऐसे कमेंट्स करते हैं कि हमारे पास एक्स्ट्रा पैसा नहीं आया। ये मैं उनके लिए कहता हूँ जो या तो बिजनेस करते हैं या कोई ऐसी जॉब करते हैं जिसमें एक्स्ट्रा पैसा मिलता है। वो ओवर टाइम से हो गया, परफॉर्मेंस बेस्ड हो गया, इंसेंटिव्स हो गए, कुछ भी हो गया जहाँ पर मिलता है एक्स्ट्रा पैसा, उनके लिए महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। खर्चा कहाँ कहाँ होगा, क्योंकि लग्न के स्वामी बारहवें में चले गए हैं, खर्चे तो आपके जुलाई से ही बढ़ गए होंगे, थोड़ा बहुत खर्चा एक्स्ट्रा होना शुरू हो गया होगा। इस महीने भी खर्चा काफ़ी रहेगा। खर्चा किस किस चीज़ में होगा? पढ़ाई पर, बुक्स पर, यात्राओं पर बहुत खर्चा होने वाला है। और एक जिसको हम कहते हैं हिंदी में कि बहुत शोबाजी होती है व्यक्ति में, तो अपना स्टेटस लोगों को दिखाने के लिए आप बहुत खर्चा करने वाले हैं महीने के शुरुआती दस दिन में। घर पर भी बहुत खर्चा होगा, मरम्मत पर खर्चा हो सकता है। आ, हो सकता है घर को, घर के इंटीरियर्स को थोड़ा चेंज कराने में आपका खर्चा होगा। महीने के जो बीच के दस दिन हैं इसमें दोबारा यात्राएं दिख रही हैं, और लेकिन ये छोटी यात्राएं होंगी और अचानक आपको बहुत जगहों पे ट्रैवल करना पड़ेगा, जिसके कारण आपका खर्चा होगा। और आप अपनी सेहत पर, अपने रखरखाव पर, अपने आप को और बेटर करने पर काफ़ी खर्चा करने वाले हैं महीने के बीच के भाग में। महीने का जो अंतिम भाग है इसमें खर्चे स्पेशली बहुत बढ़ जाएंगे। 21 से लेकर 25 तारीख तक अचानक से कई खर्चे होंगे जिनके लिए आप तैयार नहीं होंगे, और थोड़ा बहुत आप अपने परिवार वालों के किसी स्पेशल नीड्स को पूरा करने के लिए भी महीने के अंतिम भाग में खर्चा करेंगे। तो मिला जुला सा दिख रहा है, पैसा भी आएगा, खर्चा थोड़ा सा ज़्यादा होता हुआ दिख रहा है। आते हैं लव लाइफ की तरफ। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। थोड़े बहुत चांसेस बन सकते हैं महीने के शुरुआती भाग में, चीज़ें आगे बढ़ेंगी और हो सकता है सब कुछ ठीक रहा और आपके फ्रेंड्स का या जानने वालों का थोड़ा बहुत इन्वॉल्वमेंट हुआ, उनकी हेल्प मिली, तो शायद महीने के अंत तक आते आते थोड़ी बहुत बातचीत चालू हो जाए। जो नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने की बात है, मिला जुला सा महीना दिख रहा है। हो सकता है महीने के शुरुआती भाग में चांसेस बने, अगर तब तक नहीं बनते तो फिर थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। बातचीत रहेगी, एक दूसरे को समझने का प्रयास करेंगे, लेकिन रिलेशनशिप बनने के जो योग हैं महीने के शुरुआती दस दिनों में ज़्यादा हैं।
जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, पंचम भाव को देखते हैं, वहाँ पर शुक्र बहुत समय से थे, हो सकता है पिछले कुछ समय में थोड़ा रोमांस जागा हो, लेकिन शुक्र का यहाँ पे होना कभी-कभी जो ये रोमांस वाली इंटेंसिटी है वो बहुत बढ़ा देता है, तो व्यक्ति का ध्यान भी थोड़ा इधर-उधर जाता है। तो हो सकता है दोनों का ही ध्यान थोड़ा इधर-उधर जा रहा हो, उसकी संभावना पूरी है। अब 6 तारीख को पंचम भाव से निकलकर शुक्र आ जाएंगे छठे भाव में, और जो पंचम भाव के स्वामी हैं यानी कि बुध, वो 20 तारीख तक रहेंगे सप्तम में, तो वहाँ तक का समय ठीक ठाक ही दिख रहा है। प्रॉब्लम्स थोड़ी आ सकती हैं 20 तारीख के बाद, जब पंचम भाव के स्वामी बुध चले जाएंगे अष्टम में, वहाँ पे थोड़ी अनिश्चितता आपकी लव लाइफ में आ सकती है। ये जो महीना है ये आपको बहुत स्ट्रेसफुल लगेगा अपने रिलेशनशिप को संभालने के चक्कर में। देखिए, रिलेशनशिप यदि स्ट्रेस देने लग जाता है तो रिलेशनशिप अपने एक कहिए कि अंत की तरफ चलना शुरू कर देता है। अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आपको रिलेशनशिप में आ रहा है तो हो सकता है इस महीने आप क्वेश्चन करने लग जाएं कि मैं इस रिलेशनशिप में क्यों हूँ, क्योंकि व्यक्ति रिलेशनशिप में यूजुअली आता है अच्छा समय व्यतीत करने के लिए, एक पार्टनर के लिए जिसके साथ वो बातचीत कर सके, अपने नीड्स शेयर कर कर सके हर तरह की। लेकिन अगर तनाव बढ़ता रहता है तो कभी ना कभी व्यक्ति क्वेश्चन ज़रूर करता है कि मैं रिलेशनशिप में क्यों हूँ। और ये महीना आपके लिए वैसा ही दिख रहा है, आप क्वेश्चन करेंगे अगर रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा कि मैं इस रिलेशनशिप में क्यों हूँ। कई जगह कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे, आप कोशिश करेंगे चीज़ें ठीक हो जाए, लेकिन फिर भी यदि ऐसा नहीं हुआ, तो जैसा मैंने कहा कोई बड़ा निर्णय लेने के बारे में आप सोच सकते हैं। इनडिसाइसिव रहेंगे, लेकिन सोचेंगे तो कि क्या अंत कर दूं रिलेशनशिप का, लेकिन किसी निर्णय पर पहुंच नहीं पाएंगे। थोड़ा सा मानसिक तौर पर परेशान रहेंगे अपने रिलेशनशिप को। अगर मैं ओवरऑल बताऊं तो दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं जिनका आपको ध्यान देना है। एक तो थोड़ा ध्यान अपने या कहिए अपने पार्टनर की तरफ थोड़ी अटेंशन दीजिएगा। अगर आपने उनको इग्नोर करना शुरू कर दिया, जाने या अनजाने में जैसे भी, वो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक रहेगा। आपको ज़्यादा उन पे बाउंडेशंस नहीं लगानी, आपको एक डिटेक्टिव बनकर उनकी हर चीज़ पर ध्यान नहीं रखना, ऐसा करेंगे तो भी प्रॉब्लम होगी। इसके साथ ही इनसिक्योरिटी को अपने मस्तिष्क में स्थान नहीं देना, ऐसा करा तो भी प्रॉब्लम होगी। महीने के शुरुआती 10 दिन थोड़ा बहुत ठीक रहेगा चीज़ें। महीने के जो बीच के 10 दिन हैं यहाँ पर आपका ध्यान थोड़ा भटक सकता है। हो सकता है कोई जिससे पहले बात होती थी, कोई पुराना फ्रेंड जिसके पास अब आपको एक कंफर्ट जोन लगने लगे क्योंकि रिलेशनशिप में थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। जो महीने के अंतिम 10 दिन है यहाँ पे चीज़ें थोड़ी बहुत ठीक हो सकती हैं यदि आपने प्रयास किया तो। अब चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत अनिश्चितता इस महीने की शुरुआत में ही आ जाएगी, क्योंकि बुध जो कि अष्टम के स्वामी हैं वो 1 तारीख को ही आ जाएंगे सप्तम में। तो मिसकम्युनिकेशन, विश्वास की कमी, कंपैटिबिलिटी की कमी, ये सब बहुत आने वाला है। अच्छी चीज़ है कि यही बुध पंचम के भी स्वामी है, तो अट्रैक्शन तो रहेगा, प्यार भी रहेगा, लेकिन वो जो बाकी सारे फैक्टर्स हैं वो मैरिड लाइफ में बहुत तंग करेंगे। दस तारीख को मंगल आ जाएंगे वृषभ में, यानी कि चौथे भाव में चौथी दृष्टि डालेंगे। यहाँ के यहाँ पे भी थोड़ी प्रॉब्लम पड़ेगी क्योंकि मंगल थोड़ा गुस्सा और ले आएंगे आपके मैरिड लाइफ में, तो प्रॉब्लम्स और बढ़ेंगी। और सत्रह तारीख को शन सूर्य जो सप्तम स्थान के स्वामी ही हैं वो भी आ जाएंगे। अब सूर्य भले ही बाकी चीज़ों में आपको अच्छा रिजल्ट दे दें, मैरिड लाइफ के लिए अच्छा रिजल्ट नहीं देते। तो ये समझ लीजिए कि महीना बहुत ईजी नहीं जाने वाला मैरिड लाइफ के लिए। इस महीने में आपको कोशिश करनी है कि थोड़ा अपने महीने की शुरुआत से ही अपने लाइफ पार्टनर की थोड़ी तारीफ़ करना शुरू कर दें, उनके एफर्ट्स को थोड़ा अप्रिशिएट करना शुरू कर दें। इससे जो भी अनिश्चितता आने वाली है उसमें थोड़ी कमी आ जाएगी। ये थोड़ा कॉन्शियस एफर्ट आपको लेना है। छोटी छोटी मिस्टेक्स पर बहुत लड़ाइयाँ होंगी दोनों साइड से। जो चीज़ें आप पहले इग्नोर कर देते थे कि चलो ये गलती हो गई कोई बात नहीं, इस महीने नहीं कर पाएंगे और इसके कारण लड़ाइयाँ होंगी। एक समय ऐसा भी आएगा जब आपको ये लगने लग जाएगा कि क्या ये व्यक्ति वही है जिससे मैं इतने साल से इस बंधन में बंधा हूँ या बंधी हूँ। ये चीज़ भी आपके मन में अवश्य आएगी। थोड़ा अनिश्चित करने वाला महीना है, थोड़ा धैर्य रखिएगा। मैं तो यही कहूँगा कि अपने लाइफ पार्टनर को और समझने का प्रयास कीजिए। हर व्यक्ति में बदलाव आता है समय के साथ, उनकी बॉडी में बदलाव आता है, मानसिकता में बदलाव आता है, ज़रूरतों में बदलाव आता है। तो हो सकता है कि आप दोनों ही उस फेज से जा रहे हों जहाँ जहाँ पे एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हों। एक दूसरे के बारे में और जानने का प्रयास करें, थोड़ा लविंग, थोड़ा केयरिंग बने। एक वर्ड होता है सिंपथी और एक वर्ड होता है एम्पथी। अगर आप एम्पथाइज करना शुरू कर देंगे ना तो आपका मैरिड लाइफ थोड़ी अच्छी जा सकती है। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं। पैसे के बारे में ज़्यादा जिक्र मत कीजिएगा। पैसे के बारे में जिक्र कर कर लड़ाइयाँ होंगी। मेटलिस्टिक चीज़ों पर ज़्यादा फोकस आपको इस महीने नहीं करना। इसके साथ ही कुछ ज़्यादा चेंजेस लाने की कोशिश मत कीजिएगा और अपने लाइफ पार्टनर के बारे में किसी और से बात मत कीजिएगा। स्पेशली यदि आपको लगता है कि संभावना है कि वो बात घूमकर आपके लाइफ पार्टनर तक पहुंच जाएगी तो तो बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि उसकी जो संभावना है वो हंड्रेड परसेंट होगा। जिससे भी आप बात करेंगे वो और थोड़ी नमक मिर्ची लगाकर आपके लाइफ पार्टनर को बताएंगे और फिर आप दोनों के बीच में फिर से एक तांडव हो सकता है। तो थोड़ा बच के रहिएगा। महीने के जो शुरुआती दस दिन हैं आप बहुत प्रयास करेंगे कि नकारात्मकता कम हो, थोड़ा बहुत उसमें सफलता मिलेगी लेकिन बहुत नहीं। जो महीने के बीच के दस दिन हैं इसमें दो तीन अच्छे दो तीन दिन अच्छे जाएंगे, लेकिन फिर वही थोड़ा अनिश्चितता का दौर आएगा। जो महीने के अंतिम दस दिन हैं, यदि आपने अपने वैवाहिक जीवन पर काम किया तो थोड़े बहुत इसके अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। हैं स्टूडेंट्स की तरफ, ये जो महीना है ठीक ठाक दिख रहा है। सबसे पहले बात करेंगे यदि कोई आपका एग्ज़ाम पड़ता है तो महीने के शुरुआती दस दिन में कोई एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम तो ठीक ठाक जाएगा, लेकिन शायद उसका रिज़ल्ट आपका बहुत डिले से आएगा, स्पेशली यदि वो कोई गवर्नमेंट से संबंधित एग्ज़ाम है तो चीज़ें डिलेड होंगी। तो एग्ज़ाम तो सही जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन जब रिज़ल्ट आएगा तब तक उसमें बहुत देरी हो जाएगी। महीने के बीच के दस दिनों में यदि आपका कोई एग्ज़ाम है, यहाँ पे शायद अच्छा ना जाए। यहाँ पर अगर आप किसी पे डिपेंडेंट रहें कि भाई इनके साथ मिलकर तैयारी करेंगे, नोट्स एक्सचेंज कर लेंगे, तो एकदम एंड में आपको जाकर थोड़ा धोखा मिल सकता है। तो किसी पर डिपेंड होकर अपनी तैयारी मत कीजिएगा। महीने के अंतिम दस दिनों में यदि आपका एग्ज़ाम है तो उसमें आपका रिजल्ट, आपका एग्ज़ाम सब कुछ अच्छा ही होता हुआ दिख रहा है। पंचम स्थान को देखा जाता है वैसे स्टूडेंट्स के लिए, वहाँ पर शुक्र रहेंगे छः तारीख तक, तो ठीक ठाक रहेगा। शुक्र का वहाँ पे होना कोई बुरा नहीं होता। वहाँ के स्वामी बुध महीने के शुरुआत में ही सप्तम में आ जाएंगे, तो ये भी ठीक ही रहेगा। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाने का प्रयास कर रहे थे उनको इस महीने कुछ मदद मिल सकती है। बुध आदित्य योग बनेगा सत्रह तारीख को तीन दिन के लिए, तो वो समय भी स्टूडेंट्स के लिए ओवरऑल अच्छा ही होगा। जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए इस समय बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली हैं और आ भी रही होंगी अप्रैल से, क्योंकि केतु है नवम में, तो हायर स्टडीज़ जो करते हैं स्टूडेंट्स उनके लिए तो समय अच्छा ही दिख रहा है। ये महीना है, आपको आगे बढ़ने के बारे में सोचना है और थोड़ा एनालाइज करना है। अगर फैमिली का साथ नहीं मिल रहा, कुछ आप चीज़ ऐसा करना चाह रहे हैं जहाँ पे फैमिली का साथ नहीं मिलता, तो ठीक है, आप कोई और ऑप्शन ढूंढने की कोशिश कीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए। सक्सेस तभी मिलेगी जब टाइम की आप वैल्यू करेंगे। थोड़ा क्रिएटिविटी अपने पढ़ने के तरीकों में लाएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं, चीज़ों को एक्सेप्ट करना शुरू कर दीजिए। जो नेगेटिव भी होता है उसको भी एक्सेप्ट करेंगे तो अच्छा रहेगा। स्टैग्नेशन यदि आ गया, हो सकता है आ गया हो ऑलरेडी, आप एक ही एग्ज़ाम दिए जा रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा, और तब भी आपको ये रियलाइजेशन नहीं हो रहा कि आप कुछ और करना चाहिए, तो ये भी आपके लिए इस महीने नकारात्मक रहेगा। इसके साथ ही कई बार बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, कुछ लोगों का इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा और वो भी आपके लिए नकारात्मक रहेगा। महीने के शुरुआती दस दिन कोई कड़ा निर्णय लेना पड़ सकता है। महीने के बीच के दस दिन में आपको कुछ नए एक्सपीरियंसेस प्राप्त होंगे। महीने के अंतिम दिन में ओवर कॉन्फिडेंस के कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अब चलते हैं हेल्थ की तरफ। देखिए, लग्न के स्वामी वक्री हैं, मैं बताता आया हूँ, वक्री ग्रह का लग्न पर लग्न के स्वामी के साथ जब भी संबंध होता है या लग्न के स्वामी ही वक्री होते हैं तो प्रॉब्लम्स आती हैं हेल्थ वाइज। जैसा मैंने शुरुआत में बताया था कि स्लीप डिसऑर्डर्स, व्यर्थ की चिंताएं आपको इस महीने बहुत तंग करेंगी, थोड़ा उनसे बच के रहेगा। और क्या-क्या हो सकता है, इन्फेक्शंस का डर बहुत रहेगा, स्पेशली महीने के शुरुआती दस दिन में। लेडीज़ को यूट्रस संबंधित प्रॉब्लम, गायनी प्रॉब्लम ये बहुत तंग करेगी। लेडीज़ को स्पेशली, सबको सबको कर सकती है, लेकिन लेडीज़ को इस महीने ज़्यादा हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं शुरुआती दस दिन में। जो महीने के बीच के दस दिन है, इसमें आपको चेस्ट संबंधित रोग, कफ रोग, अचानक से तबीयत खराब हो जाना, अचानक से अच्छा फील ना करना जिसको नोजिया कहते हैं शायद, वो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। जो महीने के अंतिम दस दिन है इसमें वात रोग बहुत तंग करेंगे, बॉडी में दर्द बहुत रहेगा, थोड़ा रेस्टलेस सा फील करेंगे, स्लीप डिसऑर्डर्स यहाँ पे भी आपको बहुत होने वाले हैं। इसके साथ ही आपको लोअर बॉडी में भी काफ़ी दर्द रहेगी महीने के अंतिम भाग में। तो उपाय क्या करना है, आपको किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी के समक्ष बैठकर चार सरसों के तेल के दिए उनको अर्पण करने हैं। हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का दो दो बार पाठ करना है। पाठ करने से पहले बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगा लीजिएगा। उसके बाद उसी मंदिर में आपको चीनी, चावल और गुड़, इसके साथ आप चाहें तो चने की दाल का भी दान कर सकते हैं। ये सब कर लीजिएगा, आपके लिए ये महीना सकारात्मक जाएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।